Hello friends, welcome to daily analysis of USDINR and EURINR. दोस्तों आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा और वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे WhatsApp Channel Link दिया हुआ है, आप लोग लिंक क्लिक करके व्हाट्सएप ज्वाइन कीजिएगा। मार्केट आवर्स पे USDINR और EURINR के रिगार्डिंग अपडेट्स व्हाट्सएप पे मिलता रहेगा। और दोस्तों आप लोग साथ में लाइक, कमेंट और शेयर करके हम लोगों को मोटिवेट भी करते रहिएगा। दोस्तों हम लोगों ने कल डेली एनालिसिस का वीडियो अपलोड नहीं किया था और दोस्तों अगर आप लोगों ने मंडे का एनालिसिस देखा है तब जो है आप लोगों को आज के ट्रेडिंग सेशन में और ट्यूसडे के ट्रेडिंग सेशन में अच्छा प्रॉफिट मिला। दोस्तों मंडे के एनालिसिस में हम लोगों ने डिस्कस किया था अगर स्पॉट 82.96 के नीचे जाता है तब जो है USDINR में डाउनफॉल दिख सकता है और उसी हिसाब से 82.96 के नीचे 82.92 था हम लोग का फर्स्ट टारगेट, 82.92 के नीचे 82.87 था हम लोग का सेकेंड टारगेट। दोस्तों अगर आप लोगों ने मंडे का एनालिसिस नहीं देखा है तब जो है एक बार देख लीजिएगा। दोस्तों 15 मिनट्स के चार्ट पे हम लोग देख सकते हैं 82.96 USDINR के लिए रेजिस्टेंस बन गया है और 82.87 USDINR के लिए सपोर्ट बन गया है। और दोस्तों इंडियन टाइम के अनुसार 22 फरवरी 12:30 AM को fomc मिनट्स आने वाला है। और दोस्तों fomc मिनट्स USDINR और EURINR के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। और दोस्तों इंडियन टाइम के अनुसार 22 फरवरी 3:30 PM को यूरोजोन का सीपीआई डेटा आने वाला है। और दोस्तों यूरोजोन का सीपीआई डेटा भी USDINR और EURINR के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। और उसी हिसाब से दोस्तों कल के ट्रेडिंग सेशन में वॉलेटिलिटी हाई रहने वाला है। और दोस्तों अगर आप लोग USDINR के ऑप्शन चेन को चेकआउट करते हैं तब जो है पीसीआर 0.70 के पास है और इसका ये मतलब है दोस्तों USDINR का सेंटीमेंट बेरिश है। और दोस्तों क्योंकि कल के ट्रेडिंग सेशन में मेजर इवेंट्स का इम्पैक्ट दिख सकता है और उसी हिसाब से दोस्तों कल के ट्रेडिंग सेशन में स्टॉप लॉस के साथ और प्रॉपर मनी मैनेजमेंट के साथ ट्रेड प्लान करना सेफ रहने वाला है। दोस्तों कल के ट्रेडिंग सेशन में अगर स्पॉट मार्केट 82.92 और 82.96 के रेंज के अंदर रहता है या खुलता है, तब जो है ये बनने वाला है हम लोग के लिए नो ट्रेड जोन। और अगर प्राइस 82.92 के नीचे ट्रेड करता है और उसके नीचे बेरिश कैंडल फॉर्म करता है, तब जो है हम लोग डाउन साइड के लिए टारगेट कर सकते हैं। और उसी हिसाब से 82.92 के नीचे 82.87 बनने वाला है फर्स्ट टारगेट। 82.87 के नीचे 82.83 बनने वाला है सेकेंड टारगेट। 82.83 के नीचे 82.78 बनने वाला है थर्ड टारगेट। 82.78 के नीचे 82.72 बनने वाला है नेक्स्ट टारगेट। और अगर स्पॉट 82.72 के भी नीचे जाता है, तब जो है आप लोगों को व्हाट्सएप चैनल पे अपडेट मिल जाएगा। और दोस्तों, कल के ट्रेडिंग सेशन में अगर स्पॉट मार्केट 82.92 के नीचे ट्रेड करता है, तब जो है हम लोग 82.75 का पुट बाय कर सकते हैं और अपने रिस्क रिवार्ड रेशियो के हिसाब से प्लानिंग करके कल के ही ट्रेडिंग सेशन में एग्जिट कर सकते हैं। और दोस्तों, कल के ट्रेडिंग सेशन में अगर 82.87 या 82.83 के लेवल से रिवर्सल दिखता है, तब जो है हम लोग सपोर्ट के दो या तीन पैसा नीचे स्टॉप लॉस लगा के हायर लेवल के लिए ट्रेल कर सकते हैं। और दोस्तों, अगर प्राइस कल के ट्रेडिंग सेशन में 82.96 के ऊपर सस्टेन करता है और उसके ऊपर 15 मिनट्स का कैंडल फॉर्म करता है, तब जो है हम लोग हायर लेवल के लिए टारगेट कर सकते हैं। और उसी हिसाब से दोस्तों 82.96 के ऊपर 83 बनने वाला है फर्स्ट टारगेट। और अगर प्राइस 83 के भी ऊपर सस्टेन करता है और उसके ऊपर 15 मिनट्स का कैंडल फॉर्म करता है, तब जो है हम लोग 83.05 और 83.05 के ऊपर 83.10 के लिए ट्रेल कर सकते हैं। और दोस्तों, कल के ट्रेडिंग सेशन में अगर स्पॉट मार्केट 83 के ऊपर सस्टेन करता है, तब जो है हम लोग 83 का कॉल बाय कर सकते हैं और अपने रिस्क रिवार्ड रेशियो के हिसाब से प्लानिंग करके कल के ही ट्रेडिंग सेशन में एग्जिट कर सकते हैं। तो यह रहा कल के ट्रेडिंग सेशन के लिए USDINR का कंप्लीट analysis. अभी हम लोग कल के ट्रेडिंग सेशन के लिए EURINR का analysis कर लेते हैं। दोस्तों, मंडे के analysis में हम लोगों ने डिस्कस किया था, अगर प्राइस 89.40 के ऊपर सस्टेन करता है तब जो है हम लोग 90 के लेवल के लिए ट्रेल कर सकते हैं। और उसी हिसाब से दोस्तों, अगर आप लोगों ने 89.40 के लेवल से ट्रेल किया है, तब जो है आप लोगों को EURINR से अच्छा प्रॉफिट मिला। दोस्तों, कल के ट्रेडिंग सेशन में अगर स्पॉट 89.50 और 89.80 के रेंज के अंदर रहता है या खुलता है, तब जो है ये बनने वाला है हम लोग के लिए नो ट्रेड जोन। दोस्तों, क्योंकि कल के ट्रेडिंग सेशन में वॉलेटिलिटी हाई रहने वाला है और उसी हिसाब से दोस्तों अगर 89.50 और 89.80 के रेंज के अंदर बाय या सेल करते हैं, तब जो है कल के ट्रेडिंग सेशन में स्टॉप लॉस हंटिंग हो सकता है। और उसी हिसाब से दोस्तों कल के ट्रेडिंग सेशन में अगर प्राइस 89.80 के ऊपर सस्टेन करता है और उसके ऊपर 15 मिनट्स का कैंडल फॉर्म करता है, तब जो है हम लोग हायर लेवल के लिए टारगेट कर सकते हैं। उसी हिसाब से 89.80 के ऊपर 90 होने वाला है फर्स्ट टारगेट, 90 के ऊपर 90.20 बनने वाला है सेकेंड टारगेट, और अगर प्राइस 90.20 के भी ऊपर सस्टेन करता है तब जो है हम लोग 90.50 के लेवल के लिए ट्रेल कर सकते हैं। और दोस्तों कल के ट्रेडिंग सेशन में अगर 89.40 का सपोर्ट ब्रेक हो जाता है, तब जो है हम लोग डाउन साइड के लिए ट्रेल कर सकते हैं। और उसी हिसाब से 89.40 के नीचे 89.20 होने वाला है फर्स्ट टारगेट, 89.20 के नीचे 89 बनने वाला है सेकेंड टारगेट, और अगर प्राइस 89 के भी नीचे जाता है तब जो है हम लोग 88.80 के लेवल तक ट्रेल कर सकते हैं। तो ये रहा EURINR का कंप्लीट एनालिसिस। दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे free Upstox demat account का लिंक दिया हुआ है। अगर आप लोग हमारे लिंक से free demat account open करते हैं तब जो है आप लोग हमारे प्रीमियम ग्रुप का हिस्सा बन सकते हैं। दोस्तों प्रीमियम ग्रुप पे डेली बेसिस पे आप लोगों को लाइव इंट्राडे लेवल्स मिलने वाला है और उसी हिसाब से दोस्तों आप लोग डीमेट अकाउंट का लिंक चेकआउट जरूर कीजिएगा। आशा करता हूं आज के एनालिसिस आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अगर पहली बार इस चैनल को विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। Thanks for watching the video.